वक्त करीब सुबह साढ़े पांच बजे का है, जहां एक ट्रेन अपनी पूरी रफ्तार के साथ gujrat से mumbai आ रही थी। सुबह लगभग 90 प्रतिशत लोग ट्रेन में सो रहे होते हैं, लेकिन इस बीच चलती ट्रेन में से एक दिल दहलाने वाली घटना सामने आती है, जिसने लोगों की नींद उड़ा दी। रेलवे सुरक्षा कर्मचारी, जिससे लोग अपनी रक्षा की उम्मीद करते हैं, लेकिन अगर एक रक्षक ही भक्षक बन जाए तो जनता की सुरक्षा कौन करेगा? जनता कहाँ जाएगी, किस पर विश्वास करेगी? इस घटना से ये कई बड़े सवाल खड़े होते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं The Nagari News. मैं हूं आपके साथ सद्दिका मनोहर सोनी। अब आपको बताते हैं पूरी घटना के बारे में। महाराष्ट्र के पालघर में चलती हुई जयपुर मुंबई एक्सप्रेस ट्रेन में ताबड़तोड़ फायरिंग की घटना सामने आई है। Firing JaipurExpress train 12956 की बी फाइव बोगी में हुई है। ट्रेन gujrat से mumbai आ रही थी। घटना पालघर और mumbai के दहीसर के बीच हुई है। आपको बता दें, हादसे में आरपीएफ के ASI टीकाराम समेत चार लोगों की मौत हो गई। टीकाराम एस्कॉर्ट प्रभारी थे। बताया जा रहा है कि ट्रेन पालघर स्टेशन से कुछ ही दूरी पर निकली थी। इसी बीच सुबह साढ़े पांच बजे वापी से बोरीवली मीरा रोड स्टेशन के बीच आरपीएफ कांस्टेबल ने अचानक ट्रेन में फायरिंग कर दी। बताया जा रहा है कि फायरिंग करने वाले की पहचान आरपीएफ कांस्टेबल चेतन के तौर पर हुई है। चेतन एस्कॉर्ट ड्यूटी में तैनात था। वह फायरिंग करके ट्रेन से कूद गया। हालांकि उसे मीरा रोड बोरीवली के बीच से गिरफ्तार कर लिया गया है। उसके पास से हथियार भी जब्त कर लिए गए हैं। हालांकि फायरिंग होने की वजह का अभी पता नहीं चला है, लेकिन आरपीएफ ने जांच शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि ट्रेन में दो जवानों चेतन और तिलकराम में झगड़ा हुआ था। अपने वरिष्ठ से झगड़ा होने पर चेतन ने फायरिंग की। फायरिंग के चलते ट्रेन में कोहराम मच गया और ट्रेन से कूदने की वजह से कुछ यात्री भी घायल हो गए। सूत्रों के मुताबिक चेतन अपने ट्रांसफर के चलते गुस्से में था, साथ ही वह पारिवारिक तनाव में भी था और उसकी मानसिक स्थिति भी ठीक नहीं थी। ऐसे में सवाल यह उठ रहा है कि अगर आरोपी की मानसिक हालत ठीक नहीं है तो उसे ड्यूटी पर क्यों रखा गया। फिलहाल मृतकों के शवों को बोरीवली में उतारकर ट्रेन को आगे के लिए रवाना कर दिया गया है। अब हम आपको बताते हैं कि इस घटना पर रेलवे ने क्या कहा। वेस्टर्न रेलवे के मुताबिक पालघर स्टेशन पार करने के बाद एक आरपीएफ कांस्टेबल ने जयपुर एक्सप्रेस ट्रेन के अंदर गोलीबारी कर दी। आरोपी ने ASI समेत चार अन्य यात्रियों को गोली मार दी और दहीसर स्टेशन के पास ट्रेन से बाहर कूद गया। फिलहाल आरोपी कांस्टेबल को गिरफ्तार कर लिया है और पूछताछ जारी है।